Hlo friends, welcome to our channel. आँखों का रंग हमारी आँखों में मौजूद पिगमेंट यानी कि मेलानिन पर निर्भर करता है। जिन लोगों की आँखों में मेलानिन ज़्यादा होता है, उनकी आँखों का जो रंग है वो गहरा होता है, जबकि जिन लोगों की आँखों में मेलानिन कम मात्रा में होता है, उनकी आँखों का रंग हल्का होता है। आँखों का रंग जेनेटिक, उम्र, भावनाओं या आपके आहार जैसे कई चीज़ों पर निर्भर करता है। आयरिश में मौजूद पिगमेंट हमारी आँखों के रंग को निर्धारित करता है, लेकिन आँखों का रंग ज़्यादातर जेनेटिक लक्षणों पर निर्भर करता है। कुछ मामलों में बच्चे का जन्म हेट्रोक्रोमिया के साथ होता है। ये क्या होता है? हेट्रोक्रोमिया एक ऐसा है, ये ये कुछ ही लोगों के साथ होता है। इसमें क्या होता है, दोनों आँखों की जो पुतली का रंग होता है वो मेल नहीं खाता। ये सोचकर काफ़ी अजीब तो लग ही रहा है। हमारी आँखों में अपना रंग बदल सकती है। ओके, हम यह भी जानते हैं कि तेज रोशनी के संपर्क में आने पर हमारी आयरिश जो है वो सिकुड़ती है और मंद रोशनी में वो फैल जाती है। आयरिश के जो सिकुड़ने और फैलने की प्रक्रिया होता है उसमें भी आँखों का रंग जो है बदलती रहती है। अगर हम चाहेंगे कि हमारा जो रंग है, आयरिश का रंग है, उसको अगर चेंज करना होगा तो टेम्परेली कॉन्टैक्ट लेंस लगाकर उसको हम ठीक कर सकते हैं। और कोई अगर चाहेगा कि ये मेरी लाइफ में हमेशा रहे, ये कलर हमेशा रहे, तो हम इस सिचुएशन में सर्जरी भी करवा सकते हैं। सर्जरी से वो परमानेंटली चेंज होता है। ओके, इस तरह से वो बहुत अलग-अलग लोगों का अलग-अलग eyecolor होता है। ओके, थैंक यू। जानकारी अगर अच्छी लगी है तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं।